गरीब बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में 12 वी तक फ्री शिक्षा की सिफारिश SCST दिल्ली विधान सभा के कल्यान संबंधी समिती के अध्यक्ष विशेश रवी की अध्यक्षता में शनिवार को समिती की 13 वी बैठक हुई इस बैठक में अनुसूचित जाती और जनजाती के कल्यान से संबंधित मुद्दों पर चर्चा हुई समिती के अध्यक्ष विशेश रवी ने प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले EWSDG छात्रों के अधिकारों और उनके कल्यान को सुनिश्चित करने के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए शिक्षा विभाग को तलब किया था बैठक में विचार विमर्ष किया गया की शिक्षा का अधिकार, RTE, अधिनियम वर्तमान में 6 से 14 साल की आयू के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करता है लेकिन लाब केवल कक्षा आर्ट तक ही प्रदान किया जाता है इस समस्या से दिल्ली में कई EWS, DG चात्र संगर्ष कर रहे हैं प्लास आर्ट से आगे की फीस का भुपतान न कर सकने पर स्टुडेंट स्कूल छोड़ने को मजबूर होते हैं समिती ने सिफारिश की है कि शिक्षा विभाग को प्राइवेट स्कूलों में 12 वी तक पढ़ने वाले सभी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग EWS, DG के चात्रों को मुफ्ट शिक्षा का लाब देना चाहिए इस बात पर भी चर्चा 13 वी बैठक दिल्ली विधान सभा की कल्यान समिती की हुई बैठक समिती के अध्यक्ष विशेश रवी ने कहा हमें सुनिश्चित करना चाहिए कि हर बच्चे की शिक्षा तक पहुँच होकी गई कि कुछ निजी स्कूलों को सरकारी एजैंसियों से जमीन मिली है वे पहले से ही कलास 12 तक के अध्यक्ष बच्चों को मुफ शिक्षा दे रहे हैं